प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी का एक बहुत ही स्पेशल क्लास में स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं FRACTION, यानी भिन्न के पाँच सबसे महत्वपूर्ण और खतरनाक TRICK, जिसके सीखे बिना आपको किसी भी परीक्षा में 100% सफलता नहीं मिल पाएगी। क्योंकि जब आप MATH बनाने जाएँगे, जब आप किसी एग्जाम को देने जाएँगे, किसी परीक्षा को अटेंड करने जाएँगे और जब आपके सामने MATH का एरिया जब आएगा तो ये पाँच FRACTION के जो टॉपिक हैं या सीधे सीधे कहिए TRICK है, इसकी जानकारी होनी बहुत ज़्यादा अनिवार्य है। और जल्दी से आप सभी लोग हमारे साथ लाइव आ जाइए, जल्दी से जुड़ जाइए, आज के सेशन को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बस कुछ ही क्षणों में इस पाँच TRICK को हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखने वाले हैं एक एक करके, और पूरी जानकारी, पूरा कॉन्सेप्ट देने वाले हैं और TRICK से बताने वाले हैं। और आपको ये पता चलेगा आज के सेशन में कि हाँ सर, ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट था आपके लिए, सीखना कितना जरूरी था। जल्दी से सभी लोग इस वीडियो को कर दीजिए शेयर, आपके जितने भी फ्रेंड हैं, आपके जितने भी दोस्त हैं, सबको बुला लीजिए, ताकि आज का सेशन एकदम बिल्कुल एक बेहतर तरीके से हम शुरू कर सके। और एक बार सब लोग कर दीजिए कि जी सर बिल्कुल पहुँच चुके हैं, आगाज कर दीजिए आज के सेशन का। और FRACTION की पाँच खतरनाक TRICK जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम में, अगर ये पाँच TRICK आपको नहीं आएगा तो आपको MATH बहुत देर से बनेगा या बहुत लंबे मेथड से आपको बनाना पड़ेगा। तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां से डायरेक्ट भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, नहीं तो MATH के अंदर जो आपका कैलकुलेशन है, MATH के अंदर जो सिंप्लीफिकेशन है और MATH के अंदर जो ट्रिक्स है, वो आपके लिए बहुत मददगार साबित होगा आज के क्लास को सीखने के बाद। सब लोग तैयार हैं? एक बार सब लोग आगाज कर दीजिए, सब लोग कह दीजिए सर शुरू करिए जल्दी से, अब इंतजार नहीं हो रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि भाई आज के सेशन में हम पाँच महत्वपूर्ण TRICK के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। रेडी हैं? बिल्कुल हम आप लोगों से निवेदन करेंगे कि ये पाँच का पाँचों TRICK देख कर जाइएगा, क्योंकि आखिरी का दो TRICK जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कैलकुलेशन का, FRACTION का, सिंप्लीफिकेशन का, जो भी कह लीजिए, जो आपकी मर्जी। तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं। यहां हम हेडिंग बनाएँगे TRICK नंबर वन, बिल्कुल आज आपको एकदम बेहतर से बेहतर, ठीक है, TRICK नंबर वन जो हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके सीखे बिना आप TRICK नंबर दो नहीं बना पाइएगा। मतलब जिस स्टूडेंट को TRICK नंबर वन का नॉलेज नहीं रहेगा वो TRICK नंबर दो नहीं क्लियर कर सकता है। और TRICK नंबर वन में क्या है कि आपको मैथ में भी काम देगा, साथ ही साथ ये इस टाइप के क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। कहिएगा सर है क्या कुछ, जरा बताइएगा। तो क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा जाता है बड़ा एवं बड़ा एवं छोटा भिन्न। ये बहुत चर्चित टॉपिक है और यहां से कई बार, जी हाँ, यहां से कई बार एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं। जैसे मान लीजिए कि एक सवाल अगर हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखें, सवाल है कि सर दो बटे तीन, तीन बटे पांच और चार बटे सात में जी सबसे बड़ा कौन सा है। एक बहुत बेहतरीन सवाल आपके स्क्रीन पर हमने रखा है। उम्मीद है कि आज का सेशन करने के बाद आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार हमारे थ्रू जाएगा और उसके बाद कहेंगे जी सर मजा आ गया आज के सेशन को करने के बाद। चलिए आप सभी लोग उत्तर भी दे सकते हैं और नहीं, जिन बच्चों को नहीं आता है बिल्कुल एकदम चेहरे पे एक छोटी सी मुस्कुराहट के साथ आज के सेशन को अटेंड करिए और सीखिए। ये सबके लिए कंपलसरी है क्योंकि ये टॉपिक सबसे ज्यादा सिंप्लीफिकेशन का कैलकुलेशन कहिए या FRACTION कहिए, सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक है कि भाई इन तीनों में सबसे, अभी इसमें और लेवल बढ़ाएंगे, इन तीनों में सबसे बड़ा क्या है या कौन है। तो देखिए हमने यहां पर रख दिया दो बटे तीन, तीन बटे पांच, चार बटे सात। देखो अगर एक बेसिक तरीका बताए तो एक तरीका होता है कि भाग देकर देख लीजिए, जिसका मान पॉइंट में ज्यादा आएगा वो बड़ा होगा, लेकिन उसको करते करते लग जाएगा आपको काफी समय। तो हम आपको एक रामबाण TRICK देने वाले हैं और वो रामबाण TRICK ये है my dear student कि आप तिरछा तिरछी दो रेशियो को, दो भिन्न को आपस में तुलना करिए और तिरछा तिरछी गुना करिए। पांच दूनी दस यहां लिखिए और तीन तिया नौ यहां, ये दस इसकी वैल्यू और ये नौ इसकी वैल्यू। आप हमें बताइए बड़ा कौन? कहेंगे सर दस बड़ा है नौ छोटा है। हमें बड़ा भिन्न चाहिए ना, अभी पहले हमने बड़ा का हेडिंग बनाया है तो ये छोटा वाला कट गया, ये निकल गया। अच्छा ये वन टाइम, ये दस की वैल्यू बस एक बार, अब नहीं। अब इसमें और इसमें तुलना करना है कि बड़ा कौन है, तो तिरछा तिरछी सात दूनी चौदह यहां लिखिए और तीन चक बारह यहां लिखिए। ऑब्वियसली चौदह बड़ा है तो इस बारह वाले को काट देंगे। आपके हिसाब से ये चौदह भी कोई काम का नहीं रहा, आपके हिसाब से या हमारे हिसाब से इस प्रश्न का उत्तर हो गया दो बटे तीन। एक बार बताइएगा सीखे या नहीं।
यकीन करिए आज का सेशन, आज की क्लास एक यादगार क्लास हम बना देंगे। पांच टॉपिक के अंदर आपको इतना कुछ सिखा देंगे ना कि आप जब मैथ बनाने बैठिएगा ना तो बहुत सारी बहुत सारी चीजें जो है वो आपको सीखी सिखाई हुई मिलेगी, वो भी TRICK से। आई बात समझ में? सब लोग कह दीजिए जी सर बिल्कुल, ये थोड़ा बहुत पहले जानते थे, आज क्लियर हो गया। सब लोग कह दीजिए जी। जी। रात में नौ बजे का सेशन रेगुलर चलता है, कभी-कभी जैसे अगर लेट हो गया तो खैर कोई बात नहीं। ये सब लोग कह दीजिए सर सीख चुके हैं। एक और सवाल हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखना चाहेंगे, हम चाहेंगे कि इसका उत्तर आप लोग एकदम जैसे ही हम स्क्रीन पर रखें तुरंत बता दीजिए। अभी आपको बड़ा भी नहीं बताना है। दो बटे पांच, तीन, पांच बटे सात, सात बटे ग्यारह, जल्दी बताइए सबसे बड़ा कौन? ठीक है, कौन बनेगा भाई इसका विजेता? जल्दी उत्तर करिए, एकदम गति लाइए, स्पीड, क्योंकि पांच टॉपिक हमें कवर करना है। ये तो TRICK नंबर पहला है, पांच TRICK बताएंगे आज आपको उसके सिंप्लीफिकेशन का या FRACTION का ही कह लीजिए, भिन्न का। ये सबसे ट्रेंडिंग अभी TRICK है भाई, सबसे ट्रेंडिंग TRICK है, और वो भी एकदम शानदार तरीके से। सब लोग उत्तर पर ध्यान दीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं सर सात बटे बारह होगा, कुछ लोग पांच बटे नौ भी, पांच बटे सात भी कह रहे हैं। चलिए आइए हम चेक करते हैं, ध्यान से सुनना अगर आपने अभी तक नहीं सुना सीखा है तो। आज एकदम तोड़ के जाएंगे पांचों TRICK को। देखो जी करना क्या है, ये डायरेक्ट एग्जाम में पूछता है इस टाइप का क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर्स उठाकर देख लीजिए, रेलवे हो, एसएससी हो, डिफेंस हो या बैंकिंग हो, कोई भी एग्जाम को उठाकर चेक कर लीजिए प्रीवियस ईयर्स, आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। ठीक है, देखो भाई सात दूनी चौदह, देखो लिखने की भी कोई जरूरत नहीं, थोड़ा आसान करते चीजों को। सात दूनी चौदह इसकी वैल्यू, पांच पचे पच्चीस इसकी वैल्यू, सात दूनी चौदह इसकी, पांच पचे पच्चीस, तो भाई चौदह वाला काटेंगे ना क्योंकि पच्चीस बड़ा हो गया। ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह पचे पचपन और सात सते उनचास, ऑब्वियसली उनचास वाले को काटेंगे। आपके प्रश्न का उत्तर आया पांच बटे सात, ये सबसे बड़ा है। आई बात समझ में? वीडियो शेयर करते रहिएगा सब लोग, लाइक का बटन दबाते हुए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और ये हमारी REASONING की बुक बहुत ट्रेंडिंग बुक है जो हमने खुद लिखी है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Link है इस बुक का, फ्लिपकार्ट के ऊपर अवेलेबल है, अवेलेबल है, मंगा सकते हैं। और ये MATH की बुक, ये भी फ्लिपकार्ट के ऊपर अवेलेबल है। दोनों बुक का Link वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ये TRICKY MATH ब्रह्मास्त्र, ये भी हमने खुद से लिखा है और ये भी हमने खुद से लिखा है। दोनों बुक का Link वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ये दोनों किताबें जरूर मंगाइएगा अगर आपको MATH और REASONING का डर खत्म करना है तो। चलो भाई एक और सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर बताइए, दो बटे तीन।
तीन बटे चार, पांच बटे छ और सात बटे नौ। बताओ भाई इसमें से सबसे बड़ा कौन? जल्दी बताओ, अभी तो बहुत कुछ सीखना बाकी है आज के क्लास में, ठीक है जी, अभी तो बहुत कुछ सीखना है बाकी। प्राइस आपको REASONING की बुक मोटी है ना, बहुत मोटी बुक है, विद सॉल्यूशन है, लगभग 390 400 के आसपास चला जाएगा। मैथ की बुक थोड़ी पतली है, TRICKY MATH है ना, इसलिए 200 के आसपास जाएगा। दोनों बुक का Link मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, फ्लिपकार्ट का Link आप चेक कर सकते हो खुद से भी, ठीक है। ओके my dear student, करें जल्दी से उत्तर, कौन सबसे बड़ा होगा जय, कौन सबसे? ओके ओके, कुछ बच्चे सर पांच बटे छह कह रहे, कुछ बच्चे सात बटे नौ कह रहे। थोड़ा ट्रिकली बनाइए, देखिए कैसे करना है। चार दुनिया लिखने की जरूरत नहीं है, चीजों को छोटा करिए। चार दुनी आठ और तीन तिया नौ, बताइए कौन बड़ा? ऑब्वियसली सर नौ बड़ा। चार दुनी आठ और तीन तिया नौ, तो आठ वाले को काटिए, इसको लिखना नहीं है, वो तो बच्चों का काम है भाई। छह तिया अठारह, छह तिया अठारह और चार पचे बीस, कौन सा बड़ा? बीस बड़ा। छह तिया अठारह और चार पचे बीस, तो अठारह वाले को काट दीजिए, क्योंकि अठारह इसकी वैल्यू होगी, बीस उसकी वैल्यू। देखिए नौ पचे पैंतालीस, नौ पचे पैंतालीस और सात छक, देखो एकदम ध्यान से यहाँ पर नौ पचे पैंतालीस इसका वैल्यू होगा और छह सत्ती बयालीस इसका। ऑब्वियसली सर बयालीस छोटा हो गया, यानी आपके प्रश्न का उत्तर हो गया पांच बटे छह। सीखे या नहीं सीखे जल्दी बताइएगा ताकि अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर रखे। ओके my dear, अब ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो छूटेगा नहीं छूटेगा, पॉइंट में आए तो पॉइंट को सही कर लीजिएगा, ठीक है। चलो अब इसी में, इसी में टाइप वन में ही बड़ा तो हमने सीख लिया, अब हमें बताइएगा, एक क्वेश्चन हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं, जल्दी से बताइए कि भाई इसमें से सबसे छोटा कौन है। तीन बटे पांच, दो बटे सात, एक बटे तीन, चार बटे पांच में सबसे छोटा, सबसे छोटा कौन सा होगा भाई, बताओ जरा कौन होगा इस प्रश्न का उत्तर, चारों में से कौन सबसे छोटा है? जल्दी एकदम गति में उत्तर करिए आप सभी लोग, सबसे छोटा कौन बताइएगा। बहुत बढ़िया जी, ये नीतीश सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हमारी बुक लिखी जाती है, कोई भी एग्जाम में आप बैठ जाओ, ठीक है, मैथ REASONING में बस क्वेश्चन पूछना चाहिए।
चलो, बहुत सारे स्टूडेंट उत्तर दे रहे हैं जी। इस बार छोटा ढूंढना है, बस इतना याद रखना, जब छोटा ढूंढना है तो बड़ा वाला को काटेंगे, बड़ा ढूंढना है तो छोटा वाला को काटेंगे। बस इतना करके ही हम प्रश्नों को डील कर पाएँगे। देखो सात या इक्कीस इसकी वैल्यू और तीन पाँच दूनी दस इसकी वैल्यू, हमें छोटा चाहिए ना सर, दस छोटा है इक्कीस बड़ा है, तो हम इक्कीस वाले को काट देते हैं, क्योंकि छोटा ढूंढना है ना इस बार। तीन दूनी छह इसकी वैल्यू और सात एक कम सात इसकी वैल्यू, तो छह से बड़ा ये छह हुआ ये सात हुआ, तो सात वाले को काटेंगे ना, क्योंकि भाई तीन दूनी छह, हमें छोटा चाहिए, बड़ा काटेंगे। अब इसमें इसमें पाँच दूनी दस इसकी वैल्यू, सात चक अट्ठाईस इसकी वैल्यू, ये बड़ा हो गया ना। आपके प्रश्न में सबसे छोटा जो मिला वो दो बटे सात मिला। कह दीजिए सर एकदम सीख गए, एकदम गणित हो रहा है मक्खन, नहीं? और किसी भी एग्जाम में आप अच्छे से बैठ सकते हैं। यहां तक क्लियर है सबको? आगे बढ़े हम लोग जी, बिल्कुल आगे बढ़े। सब लोग कह दीजिए सर आगे बढ़ा जाए, बिल्कुल आगे बढ़ेंगे। चलो एक और क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद हम टाइप टू में आ जाएंगे, आई मीन TRICK नंबर दूसरा। तीन बटे पांच, चार बटे नौ, पांच बटे ग्यारह और दो बटे चार, छह बटे तेरह। आइए थोड़ा सा हमने लेवल बढ़ाया है और इसमें भी क्या चाहिए भाई, सबसे छोटा ही फाइंड आउट करके देना है कि कौन सा रेशियो, कौन सा भिन्न सबसे छोटा होगा। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर है, बताना है कि सबसे छोटा कौन सा। जल्दी जी। अंजू प्रधान, बहुत अच्छा लगा आपकी बात को सुनकर। बिल्कुल इसी तरह से हमारे चैनल पे बने रहिए। और आप लोग अगर मैथ और रीजनिंग को जीरो से पढ़ना चाहते हैं तो एक बार हमारे एप्लीकेशन के ऊपर जरूर पधारिए। एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। नाम है हमारे एप्लीकेशन का Dream Classes Official. जी, प्ले स्टोर पे मिल जाएगा आपको। प्ले स्टोर में सर्च करिएगा Dream Classes Official और वहां पर आपको बहुत सारी मैथ, रीजनिंग, GK/GS की रिकॉर्डेड बैच, लाइव बैच, बहुत सारी नई नई बैचेस, बहुत सारी पुराने बैचेस जो एज ए रिकॉर्डेड, जैसे संघर्ष बैच हो गया वो एज ए रिकॉर्डेड, संकल्प बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं तीन चार महीनों में पूरी तैयारी। तो बैचेस हैं हमारे पास एप्लीकेशन के ऊपर, आकर आनंद उठाइए। बहुत ही नॉर्मल सी फीस, जितना आप ऑफलाइन में एक साल में देंगे ना, एक महीने में देंगे, उतना में हम एक साल पढ़ाते हैं। मतलब 400-500 का एक बैच रहेगा पूरे एक साल का।
ठीक है। आपको जो बैच की प्राइस दिखेगी वो हर एक साल की प्राइस होगी, ना कि हर महीने की प्राइस। देखो इस बार इन चारों में छोटा ढूंढना है, पांचों में, चारों में। नौ तिया सत्ताईस, देखो लिखने की कोई जरूरत नहीं, ऐसे भी सोचो, नौ तिया सत्ताईस और पांच चक बीस, नौ तिया सत्ताईस और पांच चक बीस, तो बीस छोटा सत्ताईस वाले को काटो। ग्यारह चक चौवालीस, ग्यारह चक चौवालीस और नौ पच्चे पैंतालीस, पैंतालीस वाले को काटो क्योंकि छोटा चाहिए हमें। तेरह चक बावन और नौ, तेरह चक बावन और नौ छक चौवन, तो चौवन को काटो। भाई इस प्रश्न का उत्तर हो गया चार बटे नौ। कहिए सर जी सीखे या नहीं सीखे, यस या नो में जवाब दीजिए। कहेंगे सर बिल्कुल सीखे। तो लार्जेस्ट FRACTION हम सीख चुके हैं, स्मॉलेस्ट FRACTION हम लोग सीख चुके हैं। अब हम जो TRICK नंबर टू आपके लिए लेकर आए हैं, हेडिंग बनाइए सब लोग जल्दी, पहला TRICK कंप्लीट हो गया। हेडिंग बनाइए कि सर जी TRICK नंबर दो, TRICK नंबर दो, क्योंकि पांच TRICK FRACTION के ऊपर लेकर आए हैं हम आपके लिए, और सारा एकदम मौखिक ही सिखाएंगे, कोई पीपीटी की आवश्यकता नहीं है। इतना ना अंदर भंडार है TRICK का कि कहीं कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। भाई TRICK नंबर दो, आप हेडिंग बनाइए आरोही। कहिए सर ये तो हल्का है, पहले एक बार देख तो लो कि हम पढ़ा क्या रहे हैं। आरोही एवं अवरोही, इसको इंग्लिश में बच्चे कहते हैं असेंडिंग और डिसेंडिंग, ठीक है। पिछला जो हमने पढ़ा वो पढ़-, पढ़ा हमने लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट FRACTION, बड़ा भिन्न और छोटा भिन्न। इसको पढ़ेंगे भाई असेंडिंग और डिसेंडिंग, आरोही एवं अवरोही। पहले एक बार कॉन्सेप्ट देख लो, आंखें फटी की फटी रह जाएगी, कहोगे सर इतना शानदार TRICK आज तक नहीं पढ़ा हमने, बहुत कुछ सीख रहे हैं आपसे। देखिए असेंडिंग और डिसेंडिंग में कैसे क्वेश्चन रहता है। मान लीजिए कि पहले हम लोग एक टॉपिक बनाते हैं आरोही, इसको इंग्लिश में कहेंगे असेंडिंग, ठीक है, आरोही क्रम। आरोही का मतलब होता है चढ़ते क्रम में, चढ़ते क्रम में कहिए या बढ़ते क्रम में कहिए, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, लेकिन कह सकते हैं। तो आरोही का मतलब हो गया चढ़ते क्रम। जैसे मान लीजिए कि हमने एक सवाल लिखा है दो बटे तीन, तीन बटे पांच और पांच बटे छह को आरोही, ठीक है, एक सेकंड।
ये, ठीक है, इसको जो है आरोही क्रम में सजाएं, ठीक है, यानी असेंडिंग में लिखे। देखो सवाल बहुत बढ़िया है, कॉन्सेप्ट एकदम स्पेशल कॉन्सेप्ट हम आपको देंगे। क्वेश्चन जो मैंने लिखा है बस वही लिखना, ठीक है, क्योंकि मुझे चीजों को एडजस्ट करके बताना होता है ना। अब देखिएगा कि सवाल हमने क्या लिखा है। हमने सवाल लिखा है दो बटे तीन, तीन बटे पांच और एक बटे तीन को आरोही क्रम में से। इसका एक उपाय यह है कि सबका मान पॉइंट में ले आइए और पहले छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा। आरोही मतलब बढ़ते क्रम, बढ़ते क्रम या चढ़ते क्रम, यानी पहले सबसे छोटा खोजेंगे, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। तो यहां पर ये प्रोसेस है दो बटे तीन, तीन बटे पांच और एक बटे तीन को आरोही क्रम में सजाएं, चढ़ते क्रम में सजाएं, बढ़ते क्रम में सजाएं। तो हम एक बहुत ही शानदार रामबाण TRICK आपको देंगे। ये जो नीचे वाला आपको दिख रहा है तीन पांच तीन, इसका निकाल लीजिए आप एलसीएम। तो तीन पांच तीन का एलसीएम हो गया भाई पंद्रह। तीन पांच तीन का एलसीएम क्या हो गया? कहेंगे सर तीन पांच तीन का एलसीएम हो गया पंद्रह। अब क्या करना है कि इधर वाले से भाग देना, जैसे भिन्न का जोड़ घटाव करते हैं ना हम लोग। सुनो हमारी बात, एकदम एकदम प्रवचन की तरह सुनिए, शांति दिमाग से सुनिए, सफलता आपके कदम चूमेगी, ये वादा है मेरा। तो हमें करना क्या है my dear student कि पहले तो तीन पांच तीन का एलसीएम होगा पंद्रह, नीचे हमने पंद्रह लिख दिया, फिर आपको इससे इसमें भाग देना है, तो तीन से पंद्रह में भाग देना आएगा पांच, और जो भागफल आया उसको ऊपर में गुना कर देना है पांच तो भिन्न का जोड़ घटाओ सिंपल। अब इससे इसमें भाग देना है, पांच तिया पंद्रह आया तीन, तीन को ऊपर गुना करेंगे तीन तिया नौ, अब इससे इसमें भाग देना है तो आएगा तीन पचे पंद्रह, यानी पांच बार में। अब पांच गुने ऊपर एक करेंगे तो पांच रहेगा। अब देखो एक छोटी सी बात, एक छोटी सी जानकारी, ये दस डिनोट करेगा इसको क्योंकि इससे निकला है, नौ इसको और ये पांच इसको। आपको कौन सा क्रम चाहिए? कहेंगे सर आरोही क्रम। आरोही क्रम को हिंदी में कहते हैं बढ़ते क्रम। तो बढ़ते क्रम के लिए सबसे छोटा ढूंढिए। यहां तो नहीं समझ में आ रहा था, लेकिन आपको दस नौ पांच में सबसे छोटा पांच दिखा। पांच का वैल्यू एक बटे तीन है तो पहले एक बटे तीन, और टोपी जिधर खोलिएगा मुंह वो बड़ा कहलाएगा इससे। पांच से बड़ा नौ है, नौ की वैल्यू तीन बटे पांच। जिधर कैप खुला रहेगा वो संख्या बड़ा, ये बात याद रखिएगा। फिर सबसे बड़ा दस है और दस की वैल्यू दो बटे तीन, यानी ये जो हमारा क्रम है।
ये हमारा कौन सा क्रम है? आरोही क्रम। बात समझिए, ये एक बहुत ही शानदार टॉपिक है और ऐसे प्रश्न एसएससी में भी कई बार देखने को मिला है और रेलवे में भी कई बार। वैसे तो डिफेंस में भी मिलेगा, बैंकिंग के भी सेक्टर में, बैंकिंग वाले एग्जाम में भी पूछा जाता है। कैसा लगा ये TRICK हमें बताएं जरा, सब लोग बताइए कि कैसा लगा ये TRICK. क्या ये TRICK शानदार TRICK आपको है? यस या नो में जवाब दीजिए सब लोग, सब लोग जवाब दीजिए सर क्या ये एक शानदार TRICK है? मजा आ रहा है? अगर आ रहा है तो इसी बात पे एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि जितने भी आपके दोस्त थे वो हमारे साथ जुड़ जाए जल्दी। बस इस नाम पर कि हम एक, एक इंटरेस्टिंग चैप्टर, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए लेकर आए। अगर आपको लगता है कि सर ने आपके लिए कुछ अच्छा आज किया है तो आपका काम है वीडियो शेयर करना जल्दी, ताकि इससे भी अच्छा अच्छा अभी दूसरा एक TRICK है, पांच TRICK का सेशन है ये आज हमारा। बात समझ में आया? कहेंगे लग तो रहा है सर बहुत बढ़िया सिखा रहे हैं। चलो अगर इसी बात पर एक सवाल और दागते हैं, हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं, जल्दी से सब लोग बताइए, ठीक है। तीन बटे पांच, चार बटे सात और सत्रह बटे पैंतीस का को आरोही क्रम में सजाइए जल्दी। Time is money, time is money, बिल्कुल समय बर्बाद नहीं करेंगे, उत्तर देने की कोशिश करेंगे, ठीक है जी। और कोशिश करिए, कोशिश करिए, क्योंकि बच्चन साहब ने कहा है कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। और बिना कुछ किए, जी हाँ, बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। जल्दी उत्तर दीजिए, क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर? आपको आरोही क्रम में सजाना है जी। एक और बेहतरीन सॉल्यूशन हम करते हैं, उम्मीद है कि कुछ बच्चे दे रहे हो। नीचे वाले का ले लीजिए एलसीएम, पांच सात और पैंतीस का एलसीएम होगा भाई पैंतीस, क्योंकि पैंतीस में पांच से भी भाग लगेगा, सात से भी। पांच सते पैंतीस, सर जी सात बार में कटेगा तो सात को ऊपर गुना करिए हो जाएगा सत्ती या इक्कीस। सात पचे पैंतीस, सात पचे पैंतीस पांच बार में कटेगा तो पांच को ऊपर गुना करिए पांच छक बीस। पैंतीस एकम पैंतीस, एक बार में कटेगा तो एक बार में कटेगा तो सत्रह एकम सत्रह। एकदम सिंपल है सर, ये इक्कीस इसकी वैल्यू, बीस इसकी वैल्यू और सत्रह इसकी वैल्यू। आपको सजाना है आरोही क्रम में, ठीक है। कौन सा क्रम? आरोही मतलब होता है बढ़ते क्रम, यानी सबसे छोटा कौन है? सत्रह। सत्रह की वैल्यू सत्रह बटे पैंतीस। टोपी इधर खोलिएगा, ठीक है, क्योंकि जिधर खोलिएगा वो बड़ा होता है उससे। सत्रह के बाद बड़ा बीस दिख रहा है जिसकी वैल्यू चार बटे सात, और फिर इधर करिएगा तो सबसे बड़ा इक्कीस तीन बटे। अच्छा, इसी में एक और चीज, ज्यादा मेहनत नहीं लगेगा। अगर हम जबरदस्ती बोलते इसी क्वेश्चन में कि हमको भाई अवरोही क्रम में सजा दो, अवरोही क्रम को हिंदी में कहते हैं घटते क्रम। देखिए ज्यादा समय वेस्ट नहीं करते हुए, टाइम पास नहीं करते हुए एक टॉपिक हम यहीं पे क्लियर करते हैं कि अगर सेम क्वेश्चन रहता आरोही क्रम के साथ साथ अगर अवरोही क्रम का भी डिमांड रहता, आरोही क्रम के साथ साथ अगर अवरोही क्रम का भी डिमांड रहता तो हम क्या करते कि अवरोही मतलब होता है घटते क्रम, यानी सबसे पहले बड़ा को ढूंढते। सबसे बड़ा 21 है और 21 की वैल्यू तीन बटे पांच, और कैप इधर खोलते क्योंकि जो बड़ा रहता है कैप उधर खोलता है। 21 के बाद छोटा 20 है जिसकी वैल्यू चार बटे सात, और फिर इधर ही कैप खोलते क्योंकि उससे बड़ा ये होगा, सबसे छोटा 17 और 17 की वैल्यू सत्रह बटे पैंतीस। देखिए आरोही और अवरोही क्या एक दूसरे का विपरीत है? कहेंगे हाँ जी सर, लग तो रहा है बिल्कुल। तो ये हो गया एसेंडिंग एंड डिसेंडिंग। कहिए गणित हुआ मक्खन? कहेंगे हाँ जी सर। ये हो गया आरोही एवं अवरोही, ठीक है। आई बात समझ में? सबको आया समझ में? दो टाइप, आई मीन दो TRICK खत्म हो गया। हेडिंग बनाइए TRICK नंबर तीसरा। देखिए हम चाहते हैं तो इस पर पांच मिनट टाइम पास कर सकते थे, लेकिन हमको इतना पता है कि जिसको आरोही निकालने के लिए आ गया वो अवरोही, क्योंकि आरोही का उल्टा ही होता है अवरोही। सबको आ रहा है समझ में? बहुत बढ़िया, very good my dear student. चलिए हेडिंग बनाइए TRICK नंबर तीसरा, ठीक है, ओके। एकदम गणित मक्खन हो रहा है आज फिर से, कह दीजिए यस या नो। हेडिंग बनाइए TRICK नंबर तीसरा। गेस व्हाट कि क्या पढ़ाने वाले हैं TRICK नंबर तीसरे में। सब लोग दिमाग लगाइए, कुछ ना कुछ तो मन में चल रहा हो कि सर ये पढ़ाओगे कि वो पढ़ाओगे। हाँ, अब देखो एक सवाल हम आपके स्क्रीन पे रखते हैं। अच्छा सब लोग एक सवाल मैं पूछूंगा, यस या नो में जवाब देना। आप लोगों को एलसीएम और एचसीएफ आता है, लासा और मासा? बस हाँ या ना में जवाब। क्या आता है क्या नहीं आता वो नहीं पता मुझे, बस मैंने जितना पूछा वो बताइए। क्या आप सभी को एलसीएम और एचसीएफ आता है?
सबको आता है। एक सवाल हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखेंगे, TRICK नंबर तीसरा, हेडिंग बनाइए एलसीएम एंड एचसीएफ। मन में विचार भी चल रहा हो, सर ये सब तो बच्चा को भी आता ही, क्या सिखा रहे हैं, खाली टाइम पास हो रहा है। नहीं, पहले एक बार देख तो लीजिए हमारा कॉन्सेप्ट कि हम क्वेश्चन कैसा देने वाले हैं। सवाल है दो बटे तीन, तीन बटे चार और पांच बटे छह का लासा ज्ञात करें। इसको लासा को इंग्लिश में कहते हैं एलसीएम और मासा को इंग्लिश में कहते हैं एचसीएफ। बात क्लियर हुआ? तो एक सवाल हमने आपके स्क्रीन के ऊपर रखा है। मुझे नहीं आता, कोई बात नहीं, जिनको नहीं आता है सब लोग टेलीग्राम पे भी जुड़ेंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम है, नहीं तो Telegram Channel जो हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है ड्रीम COMPETITIVE CLASSES, आप टेलीग्राम पे सर्च करके हमारे साथ जुड़िएगा। फायदा ये होगा कि जब भी लाइव आएंगे एक नोटिफिकेशन वहां पे डाल देते हैं ताकि आपको याद हो जाए कि अच्छा सर लाइव आने वाले हैं। हो सकता है यूट्यूब का नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पाए टाइम पे। तो देखो जी, सवाल है दो बटे तीन, तीन बटे चार और पांच बटे छह का लासा। कहिए सर ये कुछ लोग को तो आता होगा, कुछ लोगों ने कहीं ना कहीं से पढ़ा होगा, कुछ लोग के मन में ये चल रहा है सर ये कैसा लासा होता है बटा वाला। तो याद रखिए my dear student, जिनको नहीं पता है वो ध्यान से सुनिएगा। अगर संख्याएं भिन्न के रूप में हो, अगर संख्याएं बटा के रूप में हो, अगर संख्याएं पी बटे क्यू के, तीनों एक ही चीज हमने कहा है, अगर संख्याएं पी बटे क्यू के रूप में हो और आपसे पूछे एलसीएम, हिंदी में कहिए कि आपसे पूछे लसा, तो एक TRICK याद करिएगा और वो TRICK है कि अंश का लसा बटे हर का मासा। आज FRACTION का एकदम ताबड़तोड़ सॉल्यूशन देंगे my dear student. अंश का एलसीएम बटे हर का एलसीएम, और याद रखिए कि अंश में कौन कौन है, कहेंगे सर दो तीन पांच है अंश में, तो दो तीन पांच का एलसीएम होगा तीस। सही बात की गलत बात? कहेंगे सर बिल्कुल सही बात। दो तीन पांच का एलसीएम देंगे, ठीक है, तो एलसीएम हो गया तीस, करके देख लीजिए दो तीन पांच का लसा तो होगा तीस, और नीचे वाले यानी तीन चार छह का मासा। याद करिए अगर आपने मुझसे जीरो लेवल से मासा पढ़ा होगा, प्लेलिस्ट में इसकी वीडियो है एलसीएम एचसीएफ बिना पेन पेपर उठाए, तो याद रखिएगा उसमें हमने बताया था कि प्यारे बच्चों किन्हीं दो संख्याओं के बीच, सुनो मेरी बात, किन्हीं दो संख्याओं के बीच अगर अंतर एक हो जाए, कहीं पर भी दोनों संख्या छिपा हुआ रहे, एक शुरू में रहे एक एकदम लास्ट में रहे, उससे मतलब नहीं है, किन्हीं भी दो संख्याओं के बीच अगर अंतर एक हो जाए, तो चाहे संख्याएँ कितनी भी बड़ी क्यों ना प्रश्न हो, उस संख्या का मासा एक ही होगा, यानी तीन चार छह का मासा एक होगा। और वैसे भी अगर किसी संख्या में कोई अभाज्य संख्या आ जाए और आप उसका मासा निकालने के लिए करें तो अभाज्य संख्याओं का मासा एक होता है। बात एकदम क्लियर समझ में आया, ये आपका उत्तर हो गया थर्टी, क्योंकि तीस बटे एक को तीस कहेंगे। जी, अंश का एलसीएम बटे हर का एचसीएफ, ये आपका बहुत ही शानदार TRICK है। कॉपी में नोट करिएगा जिन बच्चों को नहीं आता होगा, ये TRICK नंबर तीसरा है। और इसी के साथ हम एक सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर रख रहे हैं, उम्मीद है कि हमसे पहले आप लोग उत्तर दे देंगे। चलो भाई, एक बटे दो, दो बटे तीन, तीन बटे चार और चार बटे पांच का एलसीएम। जल्दी बताओ क्या होगा उत्तर। One by two, two by three, three by four, four by five का एलसीएम। जी, डिफरेंट एक हो, अंतर डिफरेंट, ठीक है, डिफरेंट बिटवीन ईच अदर कह सकते हैं। अगर अंतर एक होगा तो मासा एक होगा। बात एकदम क्लियर समझ में आया? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आ गया। यहां देखो भाई, इस प्रश्न की बात करें, आपसे पूछ रहा है एलसीएम। हमने अभी अभी बोला कि अगर संख्याएं भिन्न के रूप में हो और एलसीएम ज्ञात करना हो तो ऊपर वाले का लासा नीचे वाले का मासा। तो एक दो तीन चार का एलसीएम कितना होगा? हमको तो लगता है सर बारह में काम हो जाएगा। एक दो तीन चार का एलसीएम होगा बारह, अब बटे दो तीन चार पांच का एचसीएफ मासा। किन्हीं दो सब में तो एक ही का अंतर है, हम तो दो ही संख्या बोले हैं तो चार चार संख्या दी। किन्हीं दो संख्याओं के बीच अंतर एक है तो मासा एक होगा, यानी इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वो बारह होगा। बारह बटे एक ना लिखकर सिर्फ बारह भी लिखेंगे तो अच्छा हो। संदीप यादव ने उत्तर दिया है चौबीस, जो बिल्कुल सरासर गलत है भाई। आई बात समझ में? उनको लगा होगा कि दो तीन चार का एलसीएम चौबीस होगा, नहीं बारह भी, भी तो हो सकता है, चौबीस तक जाने की क्या आवश्यकता है। यहां तक क्लियर हो गया। अब अब जिनको एलसीएम आ गया हो ऐसे प्रश्नों का, अब वो एचसीएफ भी निकाल सकते हैं। तो ये जो TRICK नंबर तीन है, यहां पर आपको एक छोटा सा और TRICK, चौथा और पांचवा TRICK बहुत शानदार होने वाला है, बहुत खतरनाक होने वाला है। तो क्लास एकदम बिल्कुल अंत तक देखिएगा, मांझी द माउंटेन मैन बनके। अब हमें ज्ञात करना है एचसीएफ, इसको हम कहेंगे माय डियर स्टूडेंट मासा। कुछ प्रश्न हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं, जैसे एक सवाल हमने आपके स्क्रीन के ऊपर रखा, दो बटे तीन, चार बटे चार बटे पाँच और छः नौ, छः बटे नौ, इनका आप निकाल दीजिए मास जल्दी। कभी तीन FRACTION, तीन भिन्न भी रहेगा, कहीं चार जगह भी रहेगा। सब लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करिएगा, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। टेलीग्राम ज्वाइन करने से फायदा होगा कि जो भी नोटबुक वगैरह रहता है वो हम टेलीग्राम पर भेजते रहते हैं, और इसके साथ ही साथ टेलीग्राम पर नोटिफिकेशन जाता है, लाइव क्लासेस का नोटिफिकेशन जाता है, पीडीएफ जाता है, टेस्ट सीरीज वगैरह कभी-कभी बीच-बीच में हम डालते रहते हैं, डेली क्विज वगैरह टेलीग्राम पे आपको मिलेगा। तो ये सारी सुविधाएं आपको टेलीग्राम पे उपलब्ध है। यहाँ तक क्लियर है? बिल्कुल एक दूसरे से बात ना करके आप अपने अगर लक्ष्य पे ध्यान देंगे तो सफलता आपके कदम चूमेगी। अब वरना समझ रहे हो ना, हाँ, तो ध्यान दो अपने लक्ष्य के ऊपर। देखो जी, अगर इस प्रश्न की बात करें, इस प्रश्न के सॉल्यूशन की बात करें, दो बटे तीन है, चार बटे पाँच है और छह बटे नौ है। अगर संख्याएं भिन्न के रूप में दी हुई हो, बटा के रूप में दिया हुआ हो और आपको चाहिए मासा यानी एच सी एफ चाहिए, तो रूल होता है कि अंश का, अंश का मासा बटे हर का लसा। तो अंश का मासा कितना होगा भाई, दो चार छह का मासा, दो से चार में भी लग जाएगा और दो से छह में भी लग जाएगा, तो मासा सर जी दो हो गया। लासा की बात करें, तीन पाँच और नौ का एलसीएम होगा पैंतालीस। सही बात की गलत बात कहेंगे? बिल्कुल सही बात, यानी इस प्रश्न का पूरा उत्तर हो जाएगा दो बटे पैंतालीस। क्या अब आपसे बनेगा, एक बार हमें कमेंट करके बताइए कि अगर संख्याएं भिन्न के रूप में गिवन हो तो क्या आप लोग लसा और मासा निकाल सकते हैं? हाँ या ना में अपना उत्तर दीजिए कमेंट बॉक्स में जल्दी, ताकि हम एक नया TRICK, TRICK नंबर चार आपके स्क्रीन के ऊपर रख सकें। सब लोग एक बार यस या नो में जवाब दीजिए कि क्या अगर इस तरह के क्वेश्चन आपके आपके एग्जाम में पूछे जाएं या फिर नॉर्मली सेट प्रैक्टिस में या कहीं भी अगर आप चले जाइए और आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछे तो क्या आप बना पाएंगे, सही सही उत्तर दे पाएंगे यस या नो में? चलो सब लोग का, सब लोग का आंसर आना चाहिए तब मैं आगे बढ़ूंगा। जैसे ही बोलिएगा तुरंत TRICK नंबर चार आपके स्क्रीन पर रख देंगे। सब लोग कह दीजिए TRICK नंबर फोर। जिन बच्चों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो बिल्कुल तुरंत सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन और क्लासेस की जानकारी आपको मिलती रहे। ठीक है, अब देखिए एक जो सबसे परेशान करने वाला टॉपिक होता है FRACTION में, हेडिंग बनाइए TRICK नंबर चार। और जैसे ही हम लिखेंगे ना, आपके चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल, अरे हाँ सर इसी में तो दिक्कत होता था मेन रूप से, क्योंकि हमने बोला है चार और पांच बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो आप यहाँ हेडिंग बनाइए TRICK नंबर, ठीक है, TRICK नंबर फोर। जैसे ही हम स्क्रीन पे क्वेश्चन रखेंगे चेहरे पे मुस्कान आ जाएगा। और TRICK नंबर फोर, और देखिए हम क्या बताने वाले हैं TRICK नंबर फोर में। आज का हेडिंग होगा, TRICK नंबर फोर का हेडिंग होगा लंगड़ा बाला भिन्न। क्या आप लोगों को कभी इस तरह के प्रश्न में परेशानी आई है? कुछ लोगों के तो मन में ये भी चल रहा है सर ये होता क्या है लंगड़ा वाला भिन्न, हमने तो आज तक नाम भी नहीं सुना। कुछ लोगों ने सुना होगा तो तुरंत लग गया होगा कि नहीं। सब लोग बताइए, क्या इस प्रश्न से आप लोगों ने इस टॉपिक का नाम सुना है कभी? ठीक है, नाम नहीं सुना? लंगड़ा वाला भिन्न नाम सुना है? जरूर सुना होगा, नहीं सुना होगा तो आज पूरी कसर एकदम छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। मोहिनी प्रजापति जी, सबको आ रहा है समझ में? हाँ, कुछ लोगों ने नहीं नाम भी सुना होगा। देखिए इसमें क्वेश्चन कैसे पूछता है ये लंगड़ा वाला भिन्न, ये है अपने आप में चर्चित क्यों? क्वेश्चन ऐसे पूछेगा, one by one plus one by two one plus two by three. अभी तो सिर्फ प्लस ही दिया है, माइनस भी देंगे, इनटू भी देंगे, डिवाइड भी देंगे, मतलब अभी तो कुछ कुछ भी नहीं है, तो बेसिक दिया है। इसका मान सब लोग बताइए कितना होगा, जल्दी बताइए। इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछे जाते हैं और ये सिंप्लीफिकेशन का एक बेस्ट एरिया माना जाता है FRACTION का। तो ये लंगड़ा वाला भिन्न, ठीक है, <laughs> हाँ जी, इससे भी इंपॉर्टेंट अगला टाइप लेकर आएंगे, I mean TRICK नंबर पांच, ठीक है। गगनदीप मक्कर जी बिल्कुल आ रहा है समझ में? कहिए सर अभी तो कुछ बताया भी नहीं आपने। देखो जी, इसको कहते हैं, अगर नॉर्मली आमतौर पर एकदम हिंदी भाषा में बोला जाए तो ये एक टॉपिक है जो FRACTION के अंदर आता है, लंगड़ा वाला FRACTION, ठीक है, जो ऐसे उटपटांग तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, कहीं एक्स भी रह सकता है, कहीं प्लस माइनस हर चीज रहता है, लेकिन फिलहाल हमने अभी नॉर्मल क्वेश्चन से शुरुआत की है। तो याद रखिएगा कि अगर कहीं पर, अच्छा एक चीज मुझे बताओ, पहला ऑप्शन है दो पूर्णांक दो बटे तीन और दूसरा ऑप्शन है two plus two by three. सब लोग बताइए तो कि दोनों में से बड़ा कौन है, पहला कि दूसरा?
दस सेकेंड का समय, तब हम समझा पाएँगे और सिखा पाएँगे इस चीज़ को। एक है दो पूर्णांक दो बटे तीन है और एक है two plus two by three. इसमें से कौन सा बड़ा है? अगर पहला बड़ा है तो ऑप्शन एक लिखिए, दूसरा बड़ा है तो दो लिखिए। जल्दी बताइए कि इसमें से सबसे बड़ा कौन है? नहीं नहीं, हमने बस ये पूछा कौन है, पहला कि दूसरा, कितना है ये नहीं पूछा हमने। जल्दी बताओ। देखिए जी, कुछ लोग कह रहे हैं सर पहला बड़ा है, कुछ लोग कह रहे हैं दूसरा बड़ा है, लेकिन कुछ लोगों ने ही कहा है कि सर दोनों सेम है, दोनों बराबर है। अरे भैया सॉल्व तो करिए, दो पूर्णांक दो बटे तीन को तीन दूनी छह दो आठ बटे तीन, और अगर इसको भी सॉल्व करिएगा तो वही रूल है, लीजिए बटा हटाइएगा तो तीन एलसीएम तीन दूनी छह प्लस दो आठ बटे तीन। तो देखने का नजरिया अलग अलग है, यहाँ पे प्लस छुपा हुआ रहता है, यानी कहीं पर एक पूर्णांक दो बटे तीन रहे या कहीं one plus two by three रहे, कहीं पर पांच पूर्णांक पांच पूर्णांक चार बटे पांच रहे या कहीं पर पांच प्लस चार बटे चार बटे पांच। कहेंगे सब सर दोनों सेम है, प्लस कहीं लगा भी सकते हैं नहीं भी लगा सकते हैं, मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अगर ऐसी बात है तो लंगड़ा वाला भिन्न बनेगा भाई साहब पीछे से। सुनो, आपने आज तक किनसे किनसे पढ़ा मुझे नहीं पता, लेकिन एक बार आप मुझसे पढ़िए, आपको इसके ऊपर जीवन में कभी भी समस्या नहीं हो। लेकिन हाँ, पढ़, जब मैं पढ़ा दूं तो जाके प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा घर पे आधा घंटा, आई मीन ठीक है। सुनो मेरी बात, अगर इसकी वैल्यू चाहिए, इसका मान चाहिए, तो सबसे पहले पीछे से गुना, पीछे से सॉल्व। अच्छा, कहीं one plus two by three लिखा रहे या एक पूर्णांक दो बटे तीन लिखा रहे, दोनों सेम है ना। इसको भी जोड़िएगा तो तीन कम तीन दो पांच बटे तीन आएगा, इसको भी तीन कम तीन दो पांच बटे तीन आएगा, ये दोनों सेम है। वो अलग बात है कि अलग तरीके से पॉजिटिव तरीके से लिखा गया तो हमको लगता है कि कुछ है कुछ हिचकिटा हिचकिचाहट सी हो रही है, पर ऐसा कुछ नहीं है। तो हम चलेंगे पीछे से। अब पीछे में सबसे बड़ा FRACTION हमें क्या दिख रहा है? यही दिख रहा है ना। हमें सबसे पहले इसको सॉल्व, क्योंकि एक भिन्न को पकड़ना है हमें, इसको सॉल्व करना है। तो ये होगा तीन एक कम तीन और तीन दो पांच बटे तीन। आपने क्वेश्चन लिख लिया ना, हम क्या करेंगे कि इसको सॉल्व करेंगे, तीन एक कम तीन दो पांच बटे तीन, यानी आपका हो गया वन बाई वन प्लस, देखो भाई one by five by three यहां हुआ ना, तो पांच बटे तीन हुआ, तो क्या ये तीन, सॉरी, क्या ये तीन उठकर ऊपर नहीं जाएगा? कहेंगे सर क्यों नहीं जाएगा, बिल्कुल ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये जो है ये आपका पांच one by five by three हुआ, तो थ्री को आप कर दीजिए ऊपर, ठीक है, अब पांच हो जाएगा नीचे। आई बात समझ में?
अब हम इसको सॉल्व करेंगे, क्योंकि जो नीचे से सॉल्व करेंगे तो वन बाई पाँच एकम पाँच तीन आठ बटे पाँच, ये पाँच ऊपर चला जाएगा, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा पाँच बटे आठ। क्या किन्हीं ने उत्तर दिया? बहुत बढ़िया, बहुत सारे स्टूडेंट उत्तर दे रहे जी, ठीक है। आगे से नहीं बनता है जी, पीछे से बनता है लंगड़ा वाला बिन, रूल है, रूल इज रूल, ठीक है। अब कोई बच्चा कहेगा सर भारत का संविधान ही क्यों माना जाता है, तो ये कोई बात होगा भाई? सब लोग कहिए सर उत्तर होगा पांच बटे एक। क्वेश्चन और दे बना दीजिएगा, सब लोग हाँ कहिए तो तुरंत स्क्रीन पे रखते हैं। पांच क्वेश्चन दे दिए ना, पूरा माइंड एकदम तितर बितर हो जाएगा, दोबारा नहीं छूटेगा। बस याद रखिएगा पीछे से एक भिन्न पकड़ना है, पूर्णांक पकड़ना है। देखो two by one plus two by three, two plus three by five, बस इतना काफी है अभी सीखने के लिए। ऐसे तो बहुत बड़ा क्वेश्चन आता है, लेकिन बड़ा वही करेगा जो, ठीक है, जो छोटा करने की क्षमता रखता हो। जल्दी बताओ, बहुत बेहतरीन टॉपिक, बहुत शानदार टॉपिक हम लेकर आए हैं आज आपके लिए। जी नीतीश राज का कहना है कि इन्हें पूरी तरह से आज समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। आप लोग इस बुक को जरूर मंगाइएगा, TRICKY MATH ब्रह्मास्त्र, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और ये REASONING की बहुत ही शानदार बुक है, मार्केट में इस बुक को पढ़ने, ये हमने खुद लिखा है अपने हाथों, सारी किताबें हम खुद लिखते हैं, ठीक है। काफी अच्छा लोगों का, लोग कहते हैं सर आप काफी अच्छी किताबें लिखते हो। ये दोनों बुक फ्लिपकार्ट के ऊपर अवेलेबल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और हमारा एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल करिएगा, वहां पे नए नए बैचेस है, रिकॉर्डेड बैचेस भी है। जैसे दो, आ, दो तीन महीने में कोई पेपर है इसमें मैथ REASONING का डर खत्म करना है तो रिकॉर्डेड बैच, जैसे आप संघर्ष बैच ले लीजिए, तीन महीने में पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा नवंबर तक। आ, अगर आपको बेसिक से पढ़ना है संजीवनी बैच ले लीजिए। तो बहुत ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग बैच है। और फीस कितनी भाई, जितना आप एक महीना ऑफलाइन में दोगे ना, यहाँ एक साल पढ़ोगे, ठीक है। चलिए कुछ लोग उत्तर दे रहे हैं, हम करते हैं इसका सॉल्यूशन। पहले कौन सा एरिया पकड़ना है, पहले ये वाला एरिया, क्या करेंगे सॉल्व करके, पांच दूनी दस दो तेरह बटे पांच। तो हमने इसको सॉल्व किया तो भाई आया तेरह बटे पांच, तो पांच कहाँ जाएगा ऊपर, क्योंकि बटा के ऊपर बटा और फिर बटा, तो तीन तो पॉसिबल नहीं है, तो नीचे वाला ऊपर चला जाता है। तो ये आपका ऐसे हो जाएगा दो बटे वन प्लस, अब ये जब पांच ऊपर जाएगा तो पांच दूनी दस बटे तेरह होगा, ठीक है, पांच दूनी दस बटे तेरह। अब इस एरिया को कवर करिए, तेरह एकम तेरह दस तेईस, यानी दो बटे तेरह एकम तेरह दस तेईस बटे तेरह, तेरह कहाँ चला जाएगा ऊपर, तो दो गुने तेरह बटे तेईस, यानी आपका हो जाएगा तेरह दूनी छब्बीस बटे तेईस। क्या किसी स्टूडेंट का इतना उत्तर आया है? क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, अति सुंदर आप उत्तर कर रहे हैं।
जी ये बुक बहुत ट्रेंडिंग है, बहुत हजारों हजार सैकड़ों की बात नहीं करेंगे क्योंकि सस्ती बुक है ना 200 में। इसका एक और वर्जन हम बनवा रहे हैं विथ सॉल्यूशन, थोड़ी मोटी हो जाएगी और एडवांस के कुछ चैप्टर्स ऐड हो जाएंगे इसमें। सेम बुक रहेगा, थोड़ी महंगी भी हो जाएगी। अभी 200 का है लगभग, एक डेढ़ एक महीने के बाद ये आ जाएगा 300 कुछ रुपीस का, ठीक है, मोटी हो जाएगी, इसका जस्ट डबल हो जाएगा। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर, बहुत बढ़िया। बहुत सारे स्टूडेंट ने कहा सर छब्बीस बटे तेईस। एक और सवाल, उसके बाद हम समझ जाएंगे कि आप लोग बहुत समझदार हो गए। अभी प्लस वाला ही हमने सिर्फ दिया है, माइनस वाले में उलझन थोड़ी ज्यादा हो जाएगी, उसको नेक्स्ट टाइम कभी पढ़ाएंगे अच्छे से। देखो उलझन मेरे लिए नहीं होगी, आपके लिए होगी भाई, हमें तो हमारा तो भाई खतरों से खेलना काम ही है रोज का, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है बुक की, जैसे लिंक पर क्लिक करोगे ना आप फ्लिपकार्ट पे चले जाओगे, वरना हमारे एप्लीकेशन के अंदर भी हमने एक स्पेशल बुक सेक्शन बना रखा है, उस बुक सेक्शन में जाओगे तो आपको हमारी जितनी भी किताबें जो हम लिखते हैं जो फ्लिपकार्ट और अमेजॉन के ऊपर अवेलेबल है उसका लिंक वहां पे मिल जाएगा, ठीक है भाई। ये TRICK बता रहा हूं मैं, ये बेसिक थोड़ी है ये। देखो पहले इसको सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करने से क्या आएगा, आठ एक, पहले क्वेश्चन आप लोग लिख लो क्योंकि इस बार मैं मिटा मिटा कर करने वाला हूं। आठ एक कम आठ, आठ, आठ और छह चौदह बटे आठ। देखो जी इसको हमने सॉल्व किया तो आया चौदह बटे आठ, तो ये आठ एक कम आठ और छह चौदह बटे आठ। आप चाहो तो सात बटे चार भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, चाहो तो सात बटे चार, लेकिन चलो अभी बेसिक सीख रहे हैं अच्छे से। तो ये आठ चला गया ऊपर, तो ये हो गया five by two plus three by one plus, ये आठ ऊपर चला जाएगा तो आठ पचे चालीस बटे चौदह। आई बात समझ में? अब इस एरिया को कवर करिए, चौदह एकम चौदह, five by two plus three by चौदह एकम चौदह और चालीस चौवन बटे चौदह, तो चौदह कहाँ चला जाएगा ऊपर, तो ये ऊपर हो गया फिफ्टी, फोर्टीन। फिर हो गया फाइव बाई चौवन दूनी एक सौ आठ, इन दोनों को गुणा करेंगे तो चौवन दूनी एक सौ आठ और उधर अट्ठाईस था, बयालीस था, चौदह तिया बयालीस और चौवन दूनी एक सौ आठ, बयालीस और आठ हो गया एक सौ पचास बटे चौवन। अब ये बटा में चौवन है तो ऊपर हो जाएगा चौवन गुने पाँच कर दीजिए बटे डेढ़ सौ। देखो चाहो तो काट सकते हैं तीस बार में, तीस पचे डेढ़ सौ, फिर आप काट सकते हो तीन दहे के तीस, अठारह तीय चौवन, नहीं तो छः से काट दो।
छः पच्चीस तीस, छः नमा चौवन, नौ बटे पाँच। क्या किसी स्टूडेंट का आया है ये उत्तर? हाँ भाई, विक्की शेखर बाबू का उत्तर है नौ बटे पाँच, और तो मुझे किसी स्टूडेंट का अभी तक नहीं दिखा है। ठीक है, चलिए तो अब थोड़ा देखो, थोड़ा टाइम दोगे दोगे। अब आप लोग, आपको मैं इस टॉपिक पर एक छोटा सा होमवर्क देता हूं। ये होमवर्क ये रहेगा कि कम से कम हो कम से कम, ठीक है, आप 15 क्वेश्चंस को, ठीक है, कम से कम आप 15 क्वेश्चंस को आप कहीं से निकाल कर कॉपी में नोट करके और आप खुद से प्रैक्टिस करेंगे इस टॉपिक के ऊपर, लंगड़ा वाला भिन्न के ऊपर। सब लोग प्रॉमिस करिए कि सर हम करेंगे, जल्दी सब लोग प्रॉमिस करिए कि सर हम बिल्कुल करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा कंफ्यूजन वाला टॉपिक है। मैंने एक स्ट्रक्चर तैयार कर दिया है आपके लिए, बेस तैयार कर दिया है। अब आ जाइए TRICK नंबर पांच, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप मैथ बनाने बैठिएगा ना तो भिन्न का जोड़ घटाव गुना भाग जरूरी है। उसमें एक ऐसा TRICK बताने वाले हैं जिससे आपके समय की बहुत बचत होगी। तो आप हेडिंग बनाइए TRICK नंबर फाइव, लंगड़े वाले भिन्न के ऊपर आप लोग प्रैक्टिस करिएगा। TRICK नंबर फाइव, और ये फाइनल TRICK है आज के सेशन का। उम्मीद है कि ये TRICK सीखकर आप एकदम मन प्रसन्न हो जाएगा। देखिए शुरू में जब हम क्वेश्चन लिखेंगे तो थोड़ा सा चेहरे पर मुस्कान कम जाएगा, कहिए सर ये भी कोई TRICK है, ठीक है, लेकिन दो मिनट के बाद कहिए हाँ अरे भाई यही तो मेन चीज है सर। सवाल देखो कैसा रहेगा, दो पूर्णांक दो बटे तीन, तीन पूर्णांक दो बटे पाँच, पाँच पूर्णांक छः बटे पाँच पूर्णांक एक बटे तीन, इसका मान जरा बनाइए तो हमें दस मिनट कम से कम इस TRICK पर चलेंगे, क्योंकि असली मेन कॉन्सेप्ट तो यहां पर है, इसलिए मैंने इसको सबसे लास्ट में रखा, ठीक है। कहिए सर ये तो भिन्न का जोड़ घटाव है, बच्चा बच्चा बना देगा। अरे भाई हमें भी पता है कितना बच्चा बच्चा बना देगा, पहले बनाइए तो सही, फिर जो हम इसके ऊपर TRICK देंगे उसके बाद कहिएगा। बनाइए, दांतों तले चने चबा देंगे इस TRICK को सीखने के बाद आप, ठीक है। चलिए आप लोग सबसे पहले क्या कर रहे हैं हमें जरा बताइए तो कमेंट करके।
आप लोग इस क्वेश्चन को डील करने के लिए सबसे पहले क्या कर रहे हैं? ये क्या करेंगे? पूर्णांक तोड़ रहे हैं। सही बात की गलत बात? आप लोग इस प्रश्न को बनाने के लिए सबसे पहले क्या कर रहे होंगे? कहेंगे सर तीन दूनी छो दो आठ बटे तीन, पांच तिया पंद्रह दो सत्रह बटे पांच और पांच तिया पंद्रह एक सोलह बटे तीन लिख रहे हैं। सही बात? नहीं, गलत बात। कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें, कुछ नया सीखिए। पहले पूर्णांक के जो आगे दिख रहा है उसको जोड़ दीजिए, क्योंकि सब तो प्लस में ही है। दो तीन पांच पांच, भाई हो गया यहाँ पे दस। सब जगह प्लस ही है तो अपने मन से प्लस ले लिए, कोई दिक्कत नहीं हुआ। यहां बचा दो बटे तीन, यहां दो बटे पांच और यहां एक बटे तीन। तीन पांच तीन का एलसीएम होता है पंद्रह। देखो आगे वाला को जोड़ दिए, दो तीन पांच, पांच तीन आठ दो दस, ठीक है। उसके बाद दो बटे तीन, दो बटे पांच और एक बटे तीन पर ध्यान दिया, क्योंकि आगे वाले को जोड़े, बीच साइड वाले को नहीं। तो तीन पांच तीन का एलसीएम पंद्रह। कई बार में तीन पचे पंद्रह कहेंगे सर, पांच बार में पांच से ऊपर गुना करेंगे, पांच दूनी दस, पांच तिया पांच तिया पंद्रह, तीन बार में तीन से ऊपर गुना करेंगे, तीन दूनी छह, तीन पचे पंद्रह, पांच बार में पांच एक कम पांच। तो आपका उत्तर आया दस प्लस दस छः सोलह, सोलह पाँच इक्कीस बटे पंद्रह। कहिए सर इससे अच्छा तो जोड़ ले, समय तो दीजिए, TRICK बताएंगे आपको। दस प्लस क्या इक्कीस बटे पंद्रह को एक पूर्णांक छः बटे पंद्रह लिख सकते हैं? पंद्रह एकम पंद्रह छः इक्कीस, ये फिर यहाँ जोड़ ग्यारह पूर्णांक छः बटे पंद्रह। क्या आपके प्रश्न का ये उत्तर है? क्या आपके प्रश्न का ये उत्तर है? यस या नो में जवाब दीजिए। पंद्रह दाएं के डेढ़ सौ, एक सौ पैंसठ छः, एक सौ इकहत्तर बटे पंद्रह। इतना भी नहीं, डायरेक्ट पूर्णांक में उत्तर बताइए। सही सही सीखे, कुछ अच्छा सीखे, कुछ नया सीखा आपने? हाँ या ना में जवाब दीजिए। ग्यारह पूर्णांक छः बटे पंद्रह क्या इस प्रश्न का है उत्तर? कुछ लोग संतावन बटे चार कर रहे हैं जो, अच्छा ये कट जाएगा, हाँ कट जाएगा, और अच्छी बात है भाई। आ, आप ऐसे भी कर सकते हो, आ, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, ग्यारह पूर्णांक दो बटे पाँच। आप इसको ग्यारह पचे पचपन दो संतावन बटे पाँच भी कह सकते हैं, कोई डाउट नहीं है बिल्कुल। कुछ नहीं, अभी अभी तो असली पिटारा खुलना बाकी है इसके ऊपर, ये तो बेसिक था। ठीक है, कहिए हाँ या ना, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो पांच मिनट में रौंद देंगे आपके मन को, ठीक है, एकदम असली मजा आप सीखो।
दो पूर्णांक तीन बटे पाँच। कहिएगा लगता है सर ऐसे ही फेंक रहे, अरे नहीं देखो तो सही, दो पूर्णांक तीन बटे पाँच, चार पूर्णांक पाँच बटे छः माइनस, प्लस ही ले लो पहले, पाँच पूर्णांक दो बटे तीन माइनस तीन पूर्णांक तीन बटे पाँच प्लस दो पूर्णांक तीन बटे चार माइनस छः पूर्णांक पाँच बटे छः। बनाइए। कहिए सर बक्स दीजिए, नहीं बनेगा, माथा दर्द मत करिए हमारा, ठीक है। ऐसी अभी वैकेंसी इतनी देर से आ रही है और ऊपर से आप परेशान कर, देख लो, जब लगे कि नहीं बने तो बता देना हमें, जब लगे कि नहीं बने तो हमें याद कर लेना और एक बार प्यार से पुकार लेना, एकदम TRICK से उत्तर समझा देंगे। एक कवि ने कहा है, एक शायर ने कहा है कि ना थके हैं अभी पैर। देखो भाई इतना देर से पढ़ा रहे तो थकावट तो आएगी, तो शायर हमारे लिए भी कहा गए वो कि भाई ना थके हैं अभी पैर, ना हमने हिम्मत हारी है, ना थके हैं अभी पैर, ना हमने हिम्मत हारी है, और हौसला है जीवन में बहुत कुछ कर गुजरने का, हौसला है जीवन में बहुत कुछ कर गुजरने का, इसलिए आज तक अभी भी हमारा सफर जारी है, ठीक है। नहीं बनेगा, यही तो सुनना चाह रहे थे। कहिएगा कौन इतना लंबा चौड़ा दिमाग लगाता है, आप लगाइए हम ना लगाएँगे, हम लगाते हैं भाई। देखो जी जो आगे वाला है जोड़ दो सर, दो और चार हो गया छह, छह पांच ग्यारह, माइनस में है ना, ग्यारह में तीन गया आठ, फिर दो जोड़े दस, और दस में छह जोड़े घटाए चार। कैसे किए सोनू, ये असली क्वेश्चन है। कहेंगे सर दो और चार जोड़े तो छह, छह में पांच जोड़े तो ग्यारह, ग्यारह में तीन को घट गया आठ, फिर दो को जोड़े दस, और दस में चार फिर घट गया, दस में चार फिर घट गया तो आएगा भाई, सॉरी फिर से गड़बड़ा गए, दो और चार छः, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह में से तीन गया आठ, आठ दो दस, और दस में फिर छः चला गया, तो दस में छः चला गया आया चार, ठीक है। तो हमने इस लाइन को मिटाया, लिखा चार। अभी प्लस लिखे हैं, कोई जरूरी नहीं क्योंकि माइनस वाला भी तांडव कर रहा है। अब देखो कुछ लोग तो पूर्णांक तोड़े होंगे, फिर जोड़े होंगे, फिर घटाए होंगे। हम बन गए भाई मांझी द माउंटेन मैन, ना जोड़े ना घटाए, सीधे तोड़ दिए। कैसे, आइए देखिए। अरे भाई ये पांच बटे छह प्लस में है, तो ई का बाराती में आया है, काट दीजिए।
यहाँ पर तीन बटे पाँच प्लस में है, इसको काहे लेकर आए हैं तीन बटे पाँच माइनस में? खत्म कीजिए कहानी। और कौन बचा? और कौन बचा? ये दोनों डर गया, कहीं इसको लगा कहीं हमको भी काट छाट के बराबर नहीं कर दे। गुस्सा आ गए आज राहुल सर। नहीं तो ये दोनों डर गए, इसको बोले नहीं नहीं रहने दो, तुम दोनों पॉजिटिव हो, पॉजिटिव में ही रहो। हमने प्लस माइनस प्लस माइनस को काटा, इसको बोले तुम आ जाओ यहाँ, तो ये आ गया एकदम डरा हुआ सहमा सा एकदम कि सर हमको नहीं काटिएगा, बोले तुमको नहीं काट। ये भी आ गया डरा हुआ सहमा सा, ये भी बोला हमको नहीं काटिएगा। चार प्लस एलसीएम हो गया बारह, तो तीन चक बारह, चार बार में चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तीन बार में तीन तिया नौ, तो चार प्लस नौ आठ सत्रह बटे बारह, तो चार प्लस सत्रह बटे बारह को एक पूर्णांक पाँच बटे बारह, ये एक इधर हो जाएगा पाँच पूर्णांक पाँच बटे बारह। आई बात समझ में? गणित हुआ मक्खन। भाई इतना लंबा चौड़ा काहे लेकर गई तुम आरोही तीन सौ इकसठ बटे सात। इधर देखो, एक बार आप लोग हमारे साथ एप्लीकेशन पर जुड़िए, आपका स्वागत करते हैं हम वहां पर। ऐसा ऐसा कॉन्सेप्ट और ऐसा ऐसा TRICK देंगे ना एप्लीकेशन पर, आप सोचिए जब यूट्यूब पर इतना भरमार है TRICK और TRICK का, तो एप्लीकेशन पर क्या करेंगे। संजीवनी बैच लीजिए, जल्दबाजी में अगर एग्जाम है तो मैथ REASONING को जीरो टू हीरो लेवल तक पढ़ना है, संघर्ष बैच लीजिए, ये दोनों में से कोई एक बैच जरूर लीजिए, मैं आपको रिकमेंड करूँ। क्या फीस लगेगा भाई, उतने के तो आजकल गोलगप्पे भी सही ढंग से नहीं आएंगे महीने में, ठीक है। 400-500 का बैच रहेगा वो भी पूरे एक साथ। महीने में कितना पड़ा, पचास रुपये महीने में, पचास रुपये। आजकल के तो बच्चे एक बार में पचास के गोलगप्पे खा, गोलगप्पा तो हमारा बहाना है, वो आप लोग क्या करते हो आपको ही पता है। हाँ भाई स्क्रीनशॉट लीजिए ना, एकदम स्वागत है आपका स्क्रीनशॉट लेने के लिए। अब आया समझ में? क्या इस तरह के क्वेश्चन को ऐसे करेंगे सॉल्व, एकदम तास नास कर देंगे। जब प्लस माइनस प्लस माइनस कट रहा है तो क्यों उसको रख के अचार डालना है? हाँ खत्म करिए कहानी को। ओके, तो हमने बोला था कि ये जो लास्ट टॉपिक है पूर्णांक वाला, उसको जरा बढ़िया से सिखाएंगे। हाँ यही तो सबसे बड़ी सम... भाई इसी चीज के लिए तो आप लोग आए हो, काटने छाटने के लिए ही तो आए हैं हम लोग, नहीं? हाँ भाई इसको पाकिस्तानी समझ के काटो, फिर कटेगा ये। ओके चलो, तो आज का सेशन यहीं तक रखते हैं। समझ लो कि ये हर एक पाकिस्तानी का गर्दन है, एकदम काट देना है, ठीक है। <laughs> रियली में नहीं, बस पढ़ लो अच्छे से।
तो गणित माने तो मक्खन, ठीक है। तो आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं, उम्मीद है कि अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और सब लोग एप्लीकेशन पर जाइए और हमारी टीम से बात करिए, ठीक है। हम अपना ऑफिशियल नंबर दे देते हैं आप सभी को, ठीक है, अभी तक हमने दिया नहीं। Six two double zero seven three three eight five eight seven five two zero three one eight seven one four. तो ये हमारा ऑफिशियल नंबर है। अगर आप सारा दिन काम बात करेंगे तो हमारी टीम से बात हो जाएगा। अगर आप इवनिंग में करते हैं तो कभी कभार हम भी आपकी सेवा में हाजिर रहते हैं, कभी कभार, वैसे तो हमारी टीम पूरा अटेंड करती है। एप्लीकेशन नम, ये यही नंबर है six two double zero seven three three eight five eight seven five two zero three one eight seven one four. अगर आपको कोई बैच लेना हो तो यही हमारा फ़ोन पे और गूगल पे नंबर है, आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं निश्चिंत होकर हमारी गारंटी पर, ठीक है। और आप स्क्रीनशॉट भी इन्हीं दोनों में से किसी एक पर भेज सकते हैं और बस बैच का नाम बोलिएगा, हम लोग यहाँ से जोड़ देते हैं। जैसे कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं ना जिनके पास खुद का फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम नहीं है, तो साइबर कैफ़े से या कोई शॉप से या किसी फ्रेंड से पेमेंट करा के आप जो बैच की प्राइस आपको दिख रही है, एवरेज फोर नाइन्टी नाइन का बैच रहता है, तो पेमेंट करके या तो इस पे या तो इस पे स्क्रीनशॉट दे दीजिएगा, एक वेरिफिकेशन होगा ट्रांजेक्शन आईडी का, उसके बाद डन करके बैच ज्वाइन करके डेमो भी दे देंगे हम आपको। मतलब ज़रूरी नहीं कि आपके पास फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम हो तभी आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं, आप दुकान से भी बैच की प्राइस, बैच की फ़ीस जमा कर सकते हैं। ओके, चलिए, bye bye, good night, sweet dream, मिलते हैं कल हम लोग एक, एक अच्छे सेशन के साथ।